तुला राशी वालों के लिए कैसा है ग्रहूं का योगा योग जुलाई के मद्देभाग में कैसा रहेगा तुलाई ओम सरवाबाधा विनिर मुक्तु धनधान्य सुतान विता मनुष्यो मत प्रसादेन बविश्यती नशन शया नमसकार स्वागात है आपका आचारेवाणी में तुला राशी वालों के लिए कैसा रहेगा समय और ग्रहों का योगा याग, भुद्धों भी उदे होने के योग बना रहे हैं और जुलाई के मध्भाग में सुर्ग परिवर्तन भी होगा। तो तुला राशी वालों इस बात को आपको समझना चाहिए देखें तुला राशी वालों के लिए यह हम बात करें जुलाई के मद्धभाग में सबसे पहले बात कर लेते हैं 11 जुलाई की 11 जुलाई का पंचांग दिखाता है कि उस दिन सावन के महीने के कृष्ण पक्ष की विशेशतर पर नौमी तिदिय मंगलवार का अवसर है और ऐसे में ग्रहों का योगा योग आपके लिए अनुकूल बना हुआ है लाब किस्तिदी बनाता दिखाई दे रहा है ऐसे में चन्मा धन आगवन के योग बना रहा है ब्रस्पति के साथ चन्मा रहू के साथ चन्मा सब्तम भाव में जिफ्रकार सा शुन्दर योग आपकी राशी के अनुसार से बन रहा है आपको आगे बढ़ने के अवसरफराप्त होंगे यदि आप अपने मन की बात सुनते हुए आगे बढ़ेंगे तो बहुत सुन्दर तरीके से आपको लाप किसे दिबन सकती है लेकिन फिर भी कुछ न कुछ कष्ट घेर घोट कर आपके समक्ष आने के योग बनाएंगे लेकिन थोड़ा मन की बात सुनते हुए कारे करें जो इंट्यूशन है उसका लाप लेते हुए कारे करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा अन्यता वो जातक सुयम के लिए भी परिवार के लिए भारी रहेगा हम बात करें और एक बात और उस दिन सरवार्थ सिद्य योग विद्यमान है नया कारे आरंब करने के लिए सुबह से ही दिन अच्छा है तो इस दिन का लाप लें सुबह साड़े पांट बजे से लेकर शाम के साथ बजे तक सरवार्थ सिद्य योग विद्यमान है फिर दो-तीन दिन योग नहीं बनेगा तो इससे आप लाप ले सकते हैं नया कारे आरंब करने के लिए समय अनुकूल रहेगा वहीं 12 जुलाई के लिए हम बात करें तो दश्मी तिथी और साथ-साथ बुद्वार का अवसर तो ग्रह योग आप के लिए आज भी अनुकूल है बढ़िया तरीके से हैं लेकिन भद्रा विद्यमान है तो नया कारे करने के लिए विशिशत दौर पे दिन अच्छा नहीं है लेकिन पुराने जो कारे कर रहे हैं उन समय पूरी तरह से लाप के सिती प्रशस त्रूप से बनती दिखाई दिरिधनागमन की सूचना ये दिन लेकर आया है वहीं तीरा तारिक के लिए हम बात करें तो उस दिन ब्रस्पतवार का अवसर इकादशी तिती और चन्दमा का परिवर्तन वर्शब राशी में होने जा रहा है इस दिन कामदा एकादशी है कोशिशे करने चाहिए हर वेक्ति को आपने विशेशतोर पे ब्रामणों की सेवा सादू जन की सेवा उनके निमित वस्त्रदान इत्यादी अवश्य करने का प्रयास करें और ऐसे में चाहतो रुमा से चल रहा है तो ऐसे में विशेशतोर पे सादू संत्यादी का आशिरवाद लेने से समस्प्रगास के कष्टों को दूर करने के अफसर आपको बच सकते हैं कामदा एकादशी के दिन अवान विश्णु का पंचो प्चार शोड़शो प्चार पूजन करकर उनका चड़ना मृत करने से भी कष्ट दूर हो जाते हैं साथ साथ आपके ग्रह गड़ना विश्ण तर पर दिखा रही है कि समय थोड़ा भारी है इस बात का ध्यान अक्ति ववेकारे करें चनवा वर्शब में जो आए हैं सुबह चार बजे आपके लिए थोड़ी सी खर्चे बढ़ाने वाले सिति बना सकते हैं स्वास्त का ध्यान अक्ति ववेकारे आपके पढ़ना चाहिए वहीं चोड़ा तारीक के दियम बात करें तो उस दिन शुक्रवार का अवसर द्वादशी तिति और प्रदोश की सुन्दर योग बन रहे हैं क्योंकि शाम के समय त्रुदिशी का आगमन हो जाएगा तो तुला राशी वालों ये समझो कि आपकी राशी के अनुसार से शनी महारा आपको विशेशत दौर पे ग्रहों का प्रसंद करने का प्रयास करना चाहिए आजकल विशेशत दौर पे एक बास समझें कि देव शैनी का आदिशी से समस्त राजिसत्ता जो होती है संसार का कारी जो होता है भवान शिव के हाथ में आ जाता है तो ऐसे में शिव को प्रसंद करने की सुन्दत तिती है कोशिशे करें शाम के समय विशेशत दौर पे भवान शिव का अभिशेक करें थोड़ा बिलुपत्र भवान को अरपित करें ऐसे में ग्रह अनुकूल हो जाएंगे चंदमा थोड़ा अशुप चल रहा है बिलुपत परतिजी काविशेक करें भवान का और साथ-साथ उन पर बिलुपत्र अरपित करें समस्त कष्ट दूर होने की योग बनेगे वह हम बात करें 15 तारिक की ग्रह गणना के अनुसार से तो 15 तारिक को शनिवार है उस दिन मासिक शिवरात्री है त्रियोदशी उदैतिती के पन्न करेंगा शिवरात्री है और साथ-साथ-साथ-बुद्ध भी उदे होने के योग बना रहे है तो ये सारे इस्तिति आपके लिए अनुकूल हो सकती है थोड़ी सी मैनेजिंग कैपिसिटी में आपकी एन्हांसमेंट हो सकती है बहुत चीजों को और्गनाईज करने में आपकी शक्ती बड़ी सुन्दर तरीके से बन सकती है तो इसका आपको लाव लेने का प्रयास करना चाहिए शनिवार का अवसर है कोशिश करें भगवान शिव का अभीशेग थोड़े से तिलों के द्वारा करने का प्रयास करें तिलोदक के द्वारा करेंगे तो आपके शनी भी अनुकूल हो जाएंगे सुन्दर योग बनाएंगे आपके लिए ग्रहें का कष्ट भी दूर होगा मैं हम बात करें सुला तारीक की ग्रह गड़ना के रुसार से तो सुला तारीक को रविवार का अवसर और उसी संक्रान्ति का शुब योग भी पढ़ रहेगा ऐसे में सूर्य को प्रसंद करने का प्रयास करें आपके लिए कल्यान कारी रहेगा ग्रह गड़ना आपके लिए अनुकूल बनी हुई है धर्मकारियों में जितना अपने आपको लिप्त करेंगे उससे और ज्यादा पुन्यों का उदे होगा और आपके मन में भी सदाचरण उत्पन होने के योग दिखाई देते हैं मन से आप शांत रहेंगे सरल रहेंगे ऐसा योग भी बन रहा है यदि सत्राचारी के हम बात करने तो उस दिन सोमवार का अवसर सावन का संक्रांती का पुन्य और साथ साथ सुमवती अवस्या का शुब अवसर कई ग्रहों का योगा योग आपके लिए बड़ा सुन्दर बन के आ रहा है तो ऐसे में कुशिश करने चाहिए सबसे पहले तो सोमवती अवस्या का लाब लेने का प्रयास करना चाहिए गरीव को भोजन कराए अपने पित्रों के निवित तरपन करें और सुमवती अवस्या के दिन तो साथ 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 सावन के महीने में सुमवती अवस्या क योग बन रहा है, बड़ा शुभ योग बन रहा है, ऐसे में हमने इस शुभ योग का लाब लेते हुए, वीवेका नन योगा आश्रमें सुन्दा तरीके से, दुतिय सोमवार पर सावन के, हमने बड़ा रुद्डरा बिशिक रखा है आप इसमें सम्मलित हो सकते हैं, लाप के योग बनेंगे, स्तितिया आपके अनुकूर होंगी, बहुत अच्छे ग्रहों का योगा योग बन रहा है, आगे बढ़ने के अफसर आपको प्राप्त होंगे, ऐसे ग्रह ग्रणना विशुष तोर पे दिखाई दे रही है, और हम ब बचने का प्रयास करना चाहिए, लेकिन आपकी राशी के अनुसार से लिए हम बात करें, तो ग्रहों की स्तिती अनुकूल बनी होई है, लाप की स्तिती प्रशस्त होगी, आगे बढ़ने के अफसर आपको प्राप्त होंगे, पुन्यों के उधे होने से आपके मन में प्रसं जो शुब योग बनेगा, यह आपके लिए विश्चत तो पर लाप की स्तिती परनाता दिखाई दे रहा है, आगे बढ़ने के अफसर आपको प्राप्त हो सकते हैं, देखें एक बात का धहन लखिया है, गंडमून लक्षे तर फेद्वित्वित्दिमान हो गया है, ऐसे मे जदी आपके घर में कोई बाला का जन्व हो रहा है, तो विश्चत तो पर उनकी मूल शानती अवश्चे कराने का आपको प्रयास करना चाहिए, बीस तारीक के ग्रहों करना विश्चत तो पर बड़ा परिवर्तन दिखा रही है, मैतोपूर्ण आपके लिए लाप की स्तित आपके बात का समय आपके लिए ज्यादा नुकूल दिखाई दीता है, तो कोशिशे करें, अपना दिन का आरंब करें, पूरा दिन आपके लिए अच्छा बना रहेगा, शुब बना रहेगा, धन्यवाद